महाराज जी, हमारे एक व्यूअर्स का प्रश्न है कृष्ण जी के बारे में और महाभारत के बारे में। क्या कृष्ण जी ने महाभारत को रोकने का प्रयास किया अथवा उन्हीं की अवधारणा थी, उन्हीं की सोच, उन्हीं की सोच की उपज थी कि महाभारत हो और इतना विनाशकारी युद्ध हो?
देखिए, बात को समझने के लिए आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि कृष्ण जैसी चेतना का व्यक्ति जब धरती पर होता है तो वो कुछ करने के लिए नहीं आया है। वो प्रकृति के अंदर जो घट रहा है उसको पूर्ण रूप से स्वीकार करता है। मैं कहूँगा कि कृष्ण जी ने ना तो युद्ध कराया और ना ही युद्ध को रोका। अगर युद्ध नहीं हो रहा होता या नहीं होना होता या प्रकृति ऐसा निर्धारण नहीं कर रही होती कि सारी घटनाएं युद्ध की ओर जा रही हैं, तो कृष्ण जी युद्ध कराने का प्रयास नहीं करते। साथ ही साथ जब सारी घटनाएं युद्ध की ओर चलने लगी तो अब कृष्ण जी ने रोकने का भी प्रयास नहीं किया, ये भी बात हकीकत है। नहीं तो वो तो अपनी शक्ति का प्रयोग करके वो तो जो चाहे वो कर सकते थे, तो क्यों हृदय परिवर्तित नहीं कर दिया? जो मनुष्य के रूप में रहते हुए एक दूर जगह पर बैठ करके किसी स्त्री का चीर कहीं दूर से बढ़ा सकते हैं, तो वो दूसरे का हृदय परिवर्तित क्यों नहीं कर सकते? वो तो ऐसे ही हृदय परिवर्तित कर सकते हैं। दुर्योधन का, शकुनी का, कर्ण का, इन सब का हृदय परिवर्तित कर सकते थे। लेकिन इस चेतना के स्तर पर व्यक्ति प्रकृति के विरोध में नहीं जाता। और ये युद्ध जो हैं, इनको समझना पड़ेगा कि ये युद्ध गलत और सही नहीं होते। होता क्या है कि जब आप समाज में रहते हो तो बहुत सारा एग्रेशन, बहुत सारा गुस्सा आपके अंदर विभिन्न विभिन्न चीज़ों को लेकर के पैदा होता रहता है। और जब ये गुस्सा बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता है, तो एक समय पर इसका निकलना ज़रूरी होता है और ये निकलता है युद्धों के माध्यम से। इसीलिए मनुष्य के 2000 साल के लिखित इतिहास में 4000 से ज़्यादा युद्ध हैं। आज भी अगर आप देखें तो वहाँ रूस यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है, इजराइल और गाज़ा में युद्ध चल रहा है। आज की तारीख में भी आप देखें तो बहुत सारे भारत और पाकिस्तान का तो हमेशा संघर्ष बना रहता है। तो ये युद्ध जो हैं ये एक समाज के गुस्से को निकालने का एक ज़रिया है और ये शुरू से होता रहा है। तो उस चेतना के स्तर पर जहाँ पर कृष्ण जी थे, वहाँ व्यक्ति प्रकृति के विरोध में नहीं जा सकता। वहाँ व्यक्ति चाहकर भी वो नहीं रोकेगा, क्योंकि वो अकर्मण्य नहीं है। बुद्ध की फिलॉसफी में और कृष्ण की फिलॉसफी में मूलभूत अंतर यही है।
Krishna कर्म से मुक्ति का द्वार दिखा रहे हैं और बुद्ध अकर्म होकर के मुक्ति का द्वार दिखा रहे हैं। दोनों सही हैं अपनी जगह पर, लेकिन Krishna समाज के लिए ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं, Krishna समाज के लिए ज़्यादा व्यवहारिक हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि ना तो Krishna जी ने Mahabharat कराया और ना ही Krishna जी ने Mahabharat रोका। हाँ, जो घटना घटी उसमें उन्होंने पूरा आनंद लिया, ये बात पक्की है, क्योंकि इस अवस्था का व्यक्ति युद्ध को भी जीवन की तरह ही देखता है, मृत्यु को भी जीवन की तरह ही देखता है, और वो मृत्यु में भी ऐसे ही आनंदित होता है जैसे जीवन के क्षणों में आनंदित हो रहा होता है।